दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है भारतीय राजव्यवस्था एवं शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस वीडियो में हम भारतीय राजव्यवस्था एवं शासन के महत्वपूर्ण टॉपिक मूल कर्तव्यों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं घटनाचक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत भारतीय राजव्यवस्था एवं शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों में से कौन से भारतीय नागरिक के मूल कर्तव्यों के विषय में सही हैं? देखिए, इन कर्तव्यों को प्रवर्तित करने के लिए एक विधायी प्रक्रिया दी गई है, तो ये सही नहीं है। दूसरा कथन है कि ये विधिक कर्तव्यों के साथ परस्पर संबंधित हैं, तो ये भी आपका सही नहीं है। तो सही उत्तर न तो एक न तो दो, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों भारतीय संविधान के भाग चार क के तहत अनुच्छेद इक्यावन क यानी अनुच्छेद इक्यावन ए में मूल कर्तव्यों का प्रावधान किया गया है। <clears throat> स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मूल कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया है। नागरिक इन कर्तव्यों का पालन करने के लिए नैतिक रूप से बाध्य हैं। हालांकि इन कर्तव्यों को प्रवर्तित करने के लिए कोई भी विधायी प्रक्रिया नहीं है। नीति निदेशक सिद्धांतों की तरह ये भी न्यायोचित और वाद योग्य नहीं है, यानी इनके उल्लंघन या अनुपालन न होने पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया था? तो सही उत्तर है स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किस कमेटी या आयोग ने संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने की संस्तुति की थी? तो आप जानते हैं स्वर्ण सिंह कमेटी ने। अगला प्रश्न है, संविधान में मूल कर्तव्यों को जिसकी सिफारिश से शामिल किया गया है वो कौन है? तो वो है स्वर्ण सिंह समिति। दोस्तों स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है कि संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है? तो सही उत्तर है बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को किस स्थान पर रखा गया है? चौथे, पहले, दूसरे या तीसरे? तो सही उत्तर है तीसरे। और आप देख लीजिए कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क के तहत तीसरे स्थान यानी उपखंड ग में रखा गया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में कब किया गया था? ऑप्शन है आपके संविधान निर्माण के समय 26 जनवरी 1950 को, बयालीसवें संविधान संशोधन या इकतालीसवें संशोधन के द्वारा। तो सही उत्तर है मूल संविधान में मूल कर्तव्यों का उल्लेख नहीं था। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा, जो कि तीन एक उन्नीस सौ सतहत्तर से भारतीय नागरिकों के लिए भारतीय संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क शामिल करके दस मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था की गई। छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा इसमें एक मौलिक कर्तव्य बढ़ा दिया गया, जिससे इनकी संख्या वर्तमान में 11 हो गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, किस अनुच्छेद में बयालीसवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है? तो आप जानते हैं ये है अनुच्छेद इक्यावन क, अनुच्छेद इक्यावन क या इक्यावन ए। और भारतीय संविधान के भाग चार क में केवल एक अनुच्छेद में अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, संविधान में मौलिक कर्तव्यों को कब शामिल किया गया? तो सही उत्तर है संविधान में मौलिक कर्तव्यों को 1976 में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है कि संविधान में नागरिकों के मूल कर्तव्यों की व्यवस्था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किस वर्ष की गई है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर 1976 यानी 1976 में। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो भाग चार ए यानी चार क में। अगला प्रश्न है, मूल कर्तव्य भारत के संविधान के किस भाग में दिए गए हैं? तो भाग चार क में दोस्तों मूल कर्तव्यों की व्यवस्था है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन स्वर्ण सिंह समिति के सदस्य रहे हैं? देखिए, A R Antulay, S S Ray, Haridev Joshi और सी एम स्टीफन। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा A R Antulay, S S Ray और दोस्तों सी एम स्टीफन। देखिए ए, बी और डी, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। और इस प्रश्न की व्याख्या देख लीजिए, 1976 में संवैधानिक सुधारों पर अनुशंसा देने के लिए स्वर्ण सिंह समिति गठित की गई। स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा के आधार पर लाए गए बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा भाग चार क और उसके तहत अनुच्छेद इक्यावन क में संविधान में जोड़ा गया और संविधान में 10 मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए। 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा एक नया मौलिक कर्तव्य 6 से 14 वर्ष के बच्चों के शिक्षा से संबंधित इसको जोड़ा गया, तो मौलिक कर्तव्यों की संख्या 11 हो गई है। और स्वर्ण सिंह समिति में अध्यक्ष सहित कुल 12 सदस्य थे और इन विकल्पों में A R Antulay, S S Ray और सी एम स्टीफन इस समिति में शामिल थे।
अगला प्रश्न है कि संविधान संशोधन द्वारा भारतीय नागरिकों के लिए 10 मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए थे? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये है बयालीसवां संविधान संशोधन 1976। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के नागरिकों को मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो ये है भाग चार क। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है? तो आप जानते हैं कि अनुच्छेद इक्यावन क भाग चार क के अंतर्गत अनुच्छेद इक्यावन क में नागरिकों के ग्यारह मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? तो उत्तर है मौलिक कर्तव्य। दोस्तों, जो मूल कर्तव्य हैं वो एक तरह से नागरिकों के लिए दस आचार आदेश हैं जिनको नैतिक रूप से पालन करना जरूरी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन एक संवैधानिक संशोधन मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? तो सही उत्तर बयालीसवां संविधान संशोधन मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए हैं? तो सही उत्तर है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया, वो अध्याय कौन सा है? तो वो है मौलिक कर्तव्य। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप देखिए मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है, इन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, उन्हें संवैधानिक प्रक्रिया से ही बढ़ाया जा सकता है, अस्पष्ट विधियों की व्याख्या के लिए उनका उपयोग किया जा सकता है और किसी विशिष्ट कर्तव्य का पालन करना तथा संवैधानिक कानून के क्षेत्र में आता है जिसे न्यायालय निश्चित करता है। तो कौन सा कथन इसमें आपका सही नहीं है, आपको बताना है। तो देखिए, उन्हें परमादेश के द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, ये सही नहीं है क्योंकि मौलिक कर्तव्य न्याय योग्य या वाद योग्य नहीं है। तो ऑप्शन ए जो है ये आपका कथन सही नहीं है मौलिक कर्तव्यों के बारे में। दोस्तों, मौलिक कर्तव्यों को परमादेश द्वारा प्रभावी नहीं बनाया जा सकता। परमादेश एक रिट है जिसे न्यायालय मूल अधिकारों का उल्लंघन होने पर जारी करता है और मौलिक कर्तव्य लोगों पर नैतिक जिम्मेदारी आरोपित करते हैं, प्रशासन इसके लिए जिम्मेदार नहीं हो सकता है, जबकि रिटें जो हैं वो प्रशासनिक अधिकारी के विरुद्ध जारी की, की जाती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है, आपको बताना है। देखिए, आम चुनाव में मतदान, वैज्ञानिक दृष्टिकोण की भावना का विकास, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा और संविधान का पालन और इसके आदर्शों का सम्मान। तो आम चुनाव में मतदान ये मौलिक कर्तव्य नहीं है। मूल रूप से हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन नहीं था। हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्यों की अवधारणा तत्कालीन सोवियत संघ से ली गई।
नागरिकों के मौलिक कर्तव्य संविधान में 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, जिसका प्रवर्तन 3 जनवरी 1977 से हुआ है। इसके तहत भारतीय संविधान के भाग चार ए और अनुच्छेद इक्यावन ए जोड़ा गया, जिसमें मूलतः नागरिकों के 10 मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया था। 2002 के छियासीवें संविधान संशोधन, जो कि 1 अप्रैल 2010 से प्रभावी है, मौलिक कर्तव्यों की संख्या में एक की वृद्धि कर दी गई और अब ये 11 हो गए हैं। तो अनुच्छेद इक्यावन ए के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिक का ये कर्तव्य होगा कि वो संविधान का पालन करे, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रखे, उनका पालन करे, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध है, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करे, प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा करे, उसका संवर्धन करे और प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखे, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रहे, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करे, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। माता पिता या संरक्षक 6 से 14 वर्ष की आयु वाले अपने यथास्थिति बच्चे या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा का अवसर प्रदान करें और ये कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया है। तो इसमें स्पष्ट है कि आम चुनाव में मतदान करना ये मौलिक कर्तव्य नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के उपबंधों के तहत प्रयुक्त पालन और आदर शब्द किससे संबंधित है? ऑप्शन देखिए, संविधान, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता, सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा या फिर प्राकृतिक पर्यावरण से। तो सही उत्तर है संविधान के। दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन का मूल कर्तव्य के प्रथम खंड के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिक का ये कर्तव्य होगा कि वो संविधान का पालन करे, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? न्यायपालिका से कार्यपालिका का पृथक्करण, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा या फिर छुआछूत की परंपरा को समाप्त करना। तो भारत में मौलिक कर्तव्य है ऑप्शन बी, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना। दोस्तों, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना और महत्व देना ये मौलिक कर्तव्य है।
अगला प्रश्न है, एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य शामिल नहीं है? देखिए, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन ये शामिल है। स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को सजोए रखे और उनका पालन करे, ये भी शामिल है। अस्पृश्यता मिटाने का प्रयास करे, ये नहीं है। और वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे, तो ऑप्शन सी जो है अस्पृश्यता मिटाने का प्रयास करे, ये मौलिक कर्तव्य नहीं है। और दोस्तों अनुच्छेद सत्रह के तहत अस्पृश्यता का अंत मौलिक अधिकारों में शामिल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में शामिल नहीं है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना। और आप जानते हैं ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना अनुच्छेद 40 के तहत ये नीति निदेशक तत्व है। याद रखिएगा दोस्तों, ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य नहीं है। राज्य के नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत अनुच्छेद 40 के अनुसार राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाएगा, जबकि देश की रक्षा करना और राष्ट्र की सेवा करना अनुच्छेद इक्यावन घ के तहत हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना, उसका परिरक्षण करना, अनुच्छेद इक्यावन क च के तहत तथा सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना और हिंसा से दूर रखना अनुच्छेद इक्यावन छः के तहत मूल कर्तव्यों में शामिल है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस कर्तव्य को मौलिक कर्तव्यों के रूप में निर्धारित किया गया है? देखिए, देश की रक्षा करना बिल्कुल, आयकर अदा करना ये नहीं है, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का परिरक्षण सही है, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा। तो एक तीन चार, एक तीन चार ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। और आप जान लीजिए दोस्तों, भारतीय संविधान में देश की रक्षा, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का परिरक्षण और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा ये मूल कर्तव्यों में शामिल है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकों के मूल कर्तव्यों में क्या-क्या है? देखिए, मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत की रक्षा बिल्कुल सही है। सामाजिक अन्याय से कमजोर वर्गों की रक्षा ये नहीं है। वैज्ञानिक मनोदशा और खोज की भावना का विकास सही है। वैयक्तिक और सामूहिक कार्यकलापों के सभी क्षेत्रों में उत्कृष्टता के लिए प्रयत्न। तो यहाँ पर देखिए एक, तीन और चार आपका सही है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, सामाजिक अन्याय से कमजोर वर्गों की रक्षा का प्रावधान मूल कर्तव्यों में शामिल नहीं है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है? देखिए, ग्राम पंचायत, राष्ट्रीय ध्वज, अनुसूचित जाति और जनजाति या वन्य प्राणी। तो सही उत्तर है राष्ट्रीय ध्वज। देखिए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा वन्य प्राणी, ऑप्शन डी। दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क छह के तहत मूल कर्तव्यों में वन्य जीवों का संरक्षण शामिल है। इसमें राष्ट्रीय ध्वज का भी उल्लेख है, लेकिन उसका संरक्षण नहीं बल्कि आदर करने की बात कही गई है, न कि संरक्षण की। ग्राम पंचायत और अनुसूचित जाति और जनजाति का उल्लेख मूल कर्तव्यों में नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण और सुधार, ये शामिल है कहाँ पर? तो कर्तव्य मूल कर्तव्य है, अनुच्छेद इक्यावन क में शामिल किया गया है। और आप जानते हैं भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण और सुधार, ये संविधान में मौलिक कर्तव्यों में शामिल किया गया है, जिसका वर्णन अनुच्छेद इक्यावन एक छः में किया गया है। उल्लेखनीय है कि राज्य के नीति निदेशक तत्वों के तहत अनुच्छेद अड़तालीस क में ये वर्णित है कि राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण और संवर्धन का और वन और वन्य जीवों की रक्षा का प्रयास करेगा। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन एक गलत है? मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, तो ये आपका सही नहीं बल्कि गलत है। मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का भाग नहीं है, बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के भाग चार क में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं, सही है। और अनुच्छेद इक्यावन ए प्रत्येक भारतीय नागरिक के मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या करता है। तो मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, यही कथन आपका गलत है, क्योंकि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा भारतीय संविधान में एक नया भाग, भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन ए जोड़कर मूल कर्तव्यों को समायोजित किया गया था। ये मौलिक अधिकार यानी भाग तीन के अनुच्छेद से बारह से पैंतीस तक का हिस्सा नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? देखिए, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और संवर्धन करना ये है, राष्ट्रगान का सम्मान करना ये भी है, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों की रक्षा करना ये नहीं है, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा। तो ऑप्शन सी आपका सही नहीं है, क्योंकि आप जान लीजिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत मौलिक कर्तव्यों में प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और संवर्धन करना खंड जी में, राष्ट्रगान का आदर करना खंड ए में और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना खंड एक में शामिल, खंड आई में शामिल है। राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों की सुरक्षा करना ये मौलिक कर्तव्यों में शामिल नहीं है, बल्कि ये संविधान के अनुच्छेद उनचास के तहत नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? राष्ट्रगान का सम्मान करना है और इसके अलावा राष्ट्रीय संपत्ति की सुरक्षा या बचाव सही है। राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना ये नीति निर्देशक तत्वों में है। प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण और सुधार ये आपका मौलिक कर्तव्य है। तो सही उत्तर ऑप्शन सी, राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना दोस्तों ये मूल कर्तव्यों का नहीं बल्कि नीति निर्देशक तत्वों का भाग है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान के भाग चार ए यानी मूल कर्तव्य में वर्णित नहीं है? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा अपने माता-पिता और गुरुओं का आदर करना, ये मूल कर्तव्यों में शामिल नहीं है, जबकि राष्ट्रीय ध्वज का आदर, सभी लोगों के मध्य भाईचारे का भाव विकसित करना और समग्र संस्कृति की मूल्यवान धरोहर की रक्षा करना ये मूल कर्तव्यों में शामिल है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है, आपको बताना है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, ये लोक चुनाव में मतदान करना जो है ये मूल कर्तव्यों में शामिल नहीं है। लोक चुनाव में मतदान करना, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। लोक चुनाव में मतदान करना ये मूल कर्तव्य नहीं है। भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य की सूची अनुच्छेद इक्यावन क में दी गई है, जिसमें कुल ग्यारह मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आप देखिए, भाग दो में नागरिकता सही सुमेलित है, भाग तीन में मूल अधिकार सही है, भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व और भाग पाँच में मूल कर्तव्य तो सही नहीं है, क्योंकि मूल कर्तव्यों की व्यवस्था संविधान के भाग चार क के अंतर्गत किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, ये उपबंध किसमें किया गया है? तो सही उत्तर है ये मूल कर्तव्य का हिस्सा है। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, ये उपबंध भारतीय संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत मूल कर्तव्य है। स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा भाग चार के तहत अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है। इनकी कुल संख्या मूल रूप से दस थी, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को शिक्षा का अवसर प्रदान करना प्रत्येक माता-पिता का कर्तव्य निर्धारित किया गया है और इस प्रकार मूल कर्तव्य ग्यारह हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कुल कितने मूल कर्तव्य हैं? तो आप बताइएगा, भारतीय संविधान में वर्तमान में कुल ग्यारह मूल कर्तव्य हैं।
अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। यहाँ पर विषय और भारतीय संविधान के अनुच्छेद दिए गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय विधि के प्रति आदर बढ़ाना, तो आप जान लीजिए ये अनुच्छेद इक्यावन ग में है। प्राणियों के प्रति दया भाव रखना, तो प्राणियों के प्रति दया भाव अनुच्छेद इक्यावन क छ में है, क छ में। और ज्ञानार्जन और सुधार की भावना का विकास करना, तो ज्ञानार्जन और सुधार की भावना का विकास इक्यावन क ज में है। और इसके अलावा राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करना अनुच्छेद 50 में शामिल है। तो इस तरह से आप सही सुमेलन कर सकते हैं। दो चार एक तीन आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो ghatna chakra पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत सामान्य ज्ञान में भारतीय राजव्यवस्था और शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। इसमें हमने संविधान के महत्वपूर्ण टॉपिक, मूल कर्तव्यों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया जो आपके प्रीवियस ईयर्स एग्जाम्स में पूछे गए हैं और इनसे आधारित प्रश्न आगामी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। इसलिए इस टॉपिक से संबंधित सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।